हाय स्टूडेंट, मैं इस वीडियो में आप लोगों को UEE के chapter number three electrolytic process के कुछ most important multi choice question को कराऊंगा। पहला क्वेश्चन है, विद्युत अपघट में किसकी गति के कारण धारा का प्रवाह होता है? Ions, holes, electron, none of the above. तो इन चारों ऑप्शन में ऑप्शन नंबर आपका पहला सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, वैद्युत लेपन किया जाता है धातुओं को जंग बचाने के लिए, ये बात सही है, धातुओं को जंग बचाने के लिए भी सही हो जाएगा। वस्तुओं को चमकदार रूप देने के लिए ये भी सही है। घिसे पिटे सामान की मरम्मत करने के लिए ये सही है। तो इस वजह से ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, विद्युत निक्षेपण के लिए आवश्यक शक्ति है DC and very low voltage, DC and high voltage, AC and very low voltage, AC and high voltage. तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाए, सॉरी ए सही हो जाएगा। ठीक है, विद्युत निक्षेपण में हमेशा क्या करते हैं, डीसी वोल्टेज और लो वोल्टेज की आवश्यकता होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें, क्वेश्चन नंबर फोर, विद्युत लेपन प्रक्रिया में सप्लाई की पॉजिटिव ध्रुव से जुड़े इलेक्ट्रोड को एनोड कहा जाता है और निगेटिव से जुड़े हुए इलेक्ट्रोड को क्या कहते हैं? Also called the anode, also called the cathode, called the electrolyte, called the electrolysis. तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव करते हैं, वह पदार्थ जिसमें द्रवीय अवस्था में विद्युत धारा प्रवाहित करने रासायनिक परिवर्तन होता है, विद्युत अपघट, इलेक्ट्रोलाइट, विद्युत अपघटन, इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला करते हैं, वह पदार्थ जिसमें द्रवीय अवस्था में विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती, अविद्युत अपघट, विद्युत अपघट, इलेक्ट्रोलाइट, इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर आपका पहला सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन करते हैं, वह इलेक्ट्रोड जिससे विद्युत धारा घोल में प्रवेश करता है, एनोड कैथोड दोनों में, या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर आपका ये सही हो जाएगा। इलेक्ट्रोप्लेटिंग का मुख्य सिद्धांत क्या है? Di hydrolysis, neutralisation, esterification, saturation. तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। इलेक्ट्रोप्लेटिंग वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा धातु नमक की उपस्थिति में एक धातु दूसरे धातु के ऊपर जमा हो जाता है। इस प्रक्रिया में पानी के अणु को अंतिम उत्पाद के रूप में दिया जाता है, उत्पाद के रूप में दिया जाता है। इसीलिए इलेक्ट्रोप्लेटिंग के पीछे का सिद्धांत हाइड्रोलिसिस कहलाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन करते हैं। निम्न में से कौन सा विद्युत लेपन का अनुप्रयोग नहीं है? सजावट करना, धातु की को, कोटिंग करना, धातु की सुरक्षा करना, संरक्षण से बचाना। तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। ओके गाइस, तो देखो जो विद्युत लेपन है उसे इंग्लिश में बोलते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग। इलेक्ट्रोप्लेटिंग वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा अभी बता चुके हैं। ओके गाइस, तो पढ़ना चाहें पढ़ लें। इलेक्ट्रोप्लेटिंग वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा धातु नमक की उपस्थिति में एक धातु दूसरे धातु के ऊपर जमा हो जाती है, इसीलिए इसका उपयोग सजावटी उद्देश्यों में अन्य धातुओं की कोटिंग करने में किया जाता है। यह जंग रोकने में मदद नहीं करता। पेंटिंग जंग को रोकने में मदद करता है। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लें। क्वेश्चन नंबर टेन, धातु के गुणों को मॉडिफाई करने की प्रक्रिया डैश कहा जाता है। Electrolysis, electro deposition, electroless plating, electroplating. तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला करते हैं ग्यारह, विद्युत लेपन आधारित है विद्युत के चुंबकीय प्रभाव पर, विद्युत के रासायनिक प्रभाव पर, विद्युत के ऊष्मा प्रभाव पर, विद्युत के भौतिक प्रभाव पर। तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। अशुद्ध जल में साधारण नमक मिलाने से क्या बनता है? गुड कंडक्टर, इंसुलेटर, नो या दोनों। तो आपका अशुद्ध जल में नमक बना मिलाने से बन जाता है good conductor. Okay guys, next question तेरह करते हैं। एक इलेक्ट्रोलाइट है a metal, a solution, A liquid that conduct current, all of वो। तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह करते हैं। इलेक्ट्रॉन का प्रवाह कहलाता है विद्युत लेपन, विद्युत धारा, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोड, विद्युत अपघट। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी धातु इलेक्ट्रोप्लेटेड नहीं हो सकती? टंगस्टन, निकिल, सिल्वर, कॉपर। तो ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। चूंकि टंगस्टन में डिस्चार्ज क्षमता नहीं होती, यह इलेक्ट्रॉनों के एक इलेक्ट्रोड से दूसरे इलेक्ट्रोड में आसानी से स्थानांतरित नहीं कर सकता, इसीलिए इलेक्ट्रोप्लेटिंग नहीं किया जा सकता, इसीलिए इसे इलेक्ट्रोप्लेटिंग किया जाता है। टंगस्टन सबसे कम इलेक्ट्रोप्लेटिव धातु है। ओके, आज की इस वीडियो में पंद्रह क्वेश्चन ही कराएंगे। नेक्स्ट टाइम अगर और वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट करिएगा। ओके, चलिए एंड करते हैं क्लास को।